नमस्कार, मैं हूं अंजना और आप देख रहे हैं the khabardar news. आइए शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर से। नामांकन जमा करने के आज आखिरी दिन रीवा जिले की सबसे चर्चित सीट त्योंथर से भाजपा प्रत्याशी Siddharth Tiwari रात ने अपने हजारों कार्यकर्ताओं, वर्तमान विधायक व सांसद के साथ कलेक्ट्रेट पहुंचकर अपना नामांकन दाखिल किया। सिद्धार्थ स्वर्गीय श्रीनिवास तिवारी पूर्व विधायक अध्यक्ष के पौत्र व पूर्व सांसद विधायक स्वर्गीय सुंदरलाल तिवारी के पुत्र हैं, जो चुनाव के ठीक पहले भाजपा में शामिल हुए हैं। दो हज़ार उन्नीस में वो कांग्रेस के लोकसभा प्रत्याशी थे। सिद्धार्थ के कांग्रेस छोड़ भाजपा में शामिल होने से विंध्य का सिपाही मिजाज बदल गया है। सिद्धार्थ को जिताने पार्टी और संगठन पूरी मजबूती के साथ लगा है। द खबरदार से विजय तिवारी की।
कांग्रेस त्योंथर में ही नहीं, प्रदेश और देश में मुक्त होने जा रहा है कांग्रेस से। वही हाल त्योंथर का भी हो गया है और आगे आप और देखेंगे आने वाले दिनों में।
यही अगर जो आप जो सोच बता रहे हैं, इसी सो आप भी पहले तो कांग्रेस से प्रयास कर रहे थे, तब ये चीज़ कहाँ रही?
मैंने मैंने कांग्रेस से लोकसभा का चुनाव लड़ा। मैंने ये देखा कि चाहे वो कांग्रेस का शीर्ष नेतृत्व हो या प्रदेश का नेतृत्व हो, बिना सोचे समझे आलोचना ही नहीं गाली देने की बात करते हैं। थोड़ा पढ़ा लिखा हूँ, ऐसे परिवार से आता हूँ जहाँ हमें सनातनी शिक्षा मिलती है, हमें रामचरितमानस का पाठ कराया जाता है। ऐसी स्थिति में अगर देश में खुले होकर के कांग्रेस और उनके घटक दल सनातन धर्म को गाली देंगे और अट्टहास उड़ाएंगे सेक्युलरिज्म के नाम पर, तो मुझे नहीं लगता है कि कोई भी देशभक्त सनातनी युवा कांग्रेस के साथ रुकेगा। अभी देखते जाइए आगे क्या क्या होगा।
आप खानदानी कांग्रेसी हैं, अचानक ये भाजपा से कैसे मुँह हो गया?
मेरा
जब कांग्रेस में टिकट नहीं मिला तब आप बात आई।
मुझे कांग्रेस से लोकसभा का टिकट मिला था, उसके बाद मैंने टिकट मांगा नहीं था और कांग्रेस के टिकट घोषणा के पहले मैं भारतीय जनता पार्टी में आ गया था। अब डेट मिला लें।
जब आपको एहसास हो गया कि आपकी टिकट कट रही है,
जब मुझे एहसास हो गया कि कांग्रेस पार्टी में रह करके प्रदेश का विनाश होगा तो मैं वहां से हट गया।
ये आप मानते हैं कि कांग्रेस पार्टी में टिकटों को लेकर हेर फेर हुई है रीवा में? जैसे हम सिंगरौर को मानते हैं, सिमरिया को मानते हैं।
हेर फेर रीवा में क्यों सीमित हैं आप? पूरे प्रदेश में हो रहा है। दो पिता और पुत्रों की पार्टी बन करके रह गई है। हमारे आदरणीय शिवराज सिंह चौहान जी ने अभी अभी आप सबको बताया है कि ये जो चुनाव है नकुलनाथ जी और जयवर्धन जी के भविष्य का चुनाव है, प्रदेश के भविष्य का चुनाव कांग्रेस के लिए नहीं है।
जब आप भाजपा में आए, आपको टिकट घोषित किया गया तो Tiwarilal जी विधायक जी विरोध प्रकट किए, है ना? का अच्छा चलिए ठीक, आपने नहीं किया, पर तिवारी लाल जी विरोध किए, तिवारी लाल जी को मनाया गया, अच्छी बात।
मुझे तो ऐसे कोई विरोध ऐस किसी ने किसी ने कोई विरोध प्रकट नहीं किया।
पार्टी की रीति नीति समझाने में अगर कोई समझा रहा है तो उसमें कुछ गलत नहीं है। और आपके सामने हम सब खड़े हैं, मिल करके भारतीय जनता पार्टी के लिए फॉर्म भरा है। प्रत्याशी बीजेपी में एक निमित्त मात्र होता है। भारतीय जनता पार्टी में मुझे आकर के एहसास हुआ कि अकेली ऐसी विश्व की पार्टी है जहां प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री भी कार्यकर्ता होते हैं।
आप त्योंथर क्षेत्र में बेटा बनकर गए हैं कि नेता बनकर गए हैं?
मैं
क्योंकि Shyamlal जी आपसे सीनियर हैं, Tiwarilal जी भी आपसे सीनियर हैं लगभग उम्र में, तो क्या किस?
सीनियर नहीं है, मेरे आदरणीय Tiwarilal जी मेरे चाचा की उम्र के हैं और आदरणीय विधायक जी मेरे पिता से भी ज़्यादा उम्र के हैं। और बेटा ही नहीं, जब मेरा जन्म हुआ था तो मेरे बाबा त्योंथर के विधायक थे और अखबारों में ये लाइन आई थी, हेडलाइन आई थी कि त्योंथर के विधायक बाबा बने। तो मैं त्योंथर का बेटा ही नहीं, नाती के तौर पे पैदा ही हुआ था।
अब तक के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।